नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। देखिए आज हम देखते हैं प्रैक्टिस सेट पाँच। आप सभी को पता है लगातार प्रैक्टिस सेट अभी आपको चल रहा है, ठीक ना। प्रैक्टिस सेट पांचवा है, जिसके पहले चार प्रैक्टिस सेट आपके हो चुके हैं और चारों प्रैक्टिस सेट के आपका reasoning practice set video playlist के नाम से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप सारे वीडियो देख सकते हैं। साथ में इसका पीडीएफ चाहिए आपको तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाकर ज्वाइन हो सकते हैं, वहां आपको पीडीएफ इसका मिल जाएगा। ये देखिए डीएड 2021 में जो पूछे गए प्रश्न है उन्हीं का भी हम प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। BED का आपका कराया जा चुका है 2021 में जो प्रश्न पूछे गए थे। तो आप यदि 12 जून को आपका भी एग्जाम है, ठीक ना, डीएड या BED का या फिर बीएससी BED का एग्जाम आप 19 जून को देना चाहते हैं या फिर किसी भी व्यापम की भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो रीजनिंग के प्रश्न आते हैं। आप सभी को इससे पता चलेगा किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और प्रश्नों को हल किस प्रकार से किया जाता है, हल करने का सही तरीका क्या होता है, आपको सही तरीके से हल करने का तरीका बताया जाएगा, पैटर्न बताया जाएगा, किस पैटर्न से आप प्रश्नों को हल कर सकते हैं कम समय में और अच्छे तरीके से। ठीक, क्वेश्चन रिपीट नहीं होंगे लेकिन पैटर्न आपका रिपीट होते हैं। तो पैटर्न आप बारह दिन, अभी आपका ग्यारह दिन बचा हुआ है, आप लगातार वीडियो मेरा देखते रहिए। आपको मैं वादा करता हूँ पच्चीस से ज़्यादा नंबर आप रीजनिंग में लाओगे यदि आप कमज़ोर होगे फिर भी, लेकिन आप तब लाओगे जैसा कि मैं सब वीडियो में आपको बताता हूँ कि यदि आप हर मेरे हर वीडियो का पैटर्न को आप अपने कॉपी में जो है अपने एक नोट कॉपी बनाइए, उसमें हर पैटर्न को लिखिए। बारह दिन में जितने पैटर्न आपको बताए जाएंगे उन सारे पैटर्न को आप परीक्षा देने से एक दिन पहले ग्यारह तारीख शाम को पूरा पढ़ के जाइएगा, आप आसानी से अच्छे नंबर ले लाओगे, कवर कर लोगे, इतना मैं आपको गारंटी के साथ बता सकता हूँ। देखिए दस प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट हमने देख चुका था, अब मैं ग्यारहवां प्रश्न से यहाँ चालू करता हूँ। इससे पहले का प्रश्न आपके कराए जा चुके हैं। देखिए ग्यारहवां प्रश्न अपने पास है, निम्नलिखित में से शेष तीन से भिन्न कौन है, ठीक ना, मतलब भिन्न है, भिन्न कौन है उसको बताना है। गूगल डूडल, मर्द औरत, आकाश पाताल, समस्या समाधान, इस प्रकार से चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। देखिए इसमें अलग कौन है, इसके लिए थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस लगाना पड़ता है, इसका कोई ट्रिक नहीं होता। जैसे देखिए अपने को समझना रहता है कि इन दोनों शब्दों में क्या क्या संबंध है, जो कि तीन में एक समान है, चौथे में अलग है। तो हम कैसे जानेंगे इसको? गूगल डूडल, इसका तो हमें संबंध ही नहीं पता चल रहा है, गूगल डूडल, ठीक ना, बस वैसे ही बना दिया गया है। आगे मर्द औरत, तो मर्द और औरत क्या है आपके, पुरुष और औरत है, कहने का मतलब मतलब ये विलोम शब्द है। आकाश पाताल ये भी विलोम शब्द है, समस्या समाधान ये भी आपका विलोम शब्द है, लेकिन फर्स्ट में जो गूगल डूडल दिया हुआ है वो विलोम शब्द आपका नहीं दिख रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए इन तीनों में से अलग हो जाएगा, तो ऑप्शन ए आपका इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन होगा? ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ये विलोम नहीं है, बाकी तीनों क्या है, विलोम है। अब देखिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास है, शेष तीन से भिन्न कौन है? वन भैंसा, गेंडा, हरीर, हरीर नहीं हिरण होगा यहाँ, ठीक ना, मिस्टेक है मान लीजिए प्रिंट, ग्रिजली भालू, ठीक, इस प्रकार से आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं। अब देखिए इसमें कौन होगा? तो इसमें से तीन किस प्रकार से एक समान है? तो ध्यान से देखिए, मैं आपको बता दूं, वन भैंसा, गेंडा व हिरण जो है तीनों जंगल में तो पाए जाते हैं, चारों जंगल में पाए जाते हैं, लेकिन ये तीनों क्या है, ये शाकाहारी है, हिरण भी शाकाहारी है, गेंडा भी शाकाहारी है, लेकिन भालू जो है वो शाकाहारी नहीं है आपका, भालू जो है मांसाहारी है। तो इन तीनों में, चारों में से अलग कौन हो जाएगा? भालू हो जाएगा। ऑप्शन नंबर D इसका आपका सही आंसर हो जाएगा, ग्रिजली भालू। ठीक, क्यों? क्योंकि चारों रहते तो जंगल में है, लेकिन आपका जो है ग्रिजली भालू जो है मांसाहारी है, बाकी शेष क्या है, शाकाहारी है। तो इस प्रकार से चौथा आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अपने पास अगला प्रश्न है, इंग्लिश वाले इधर का देख सकते हैं, देखिए इंग्लिश में दिया हुआ है, इधर आपका हिंदी में दिया हुआ है। जो प्रश्न आपके पूछे गए हैं उसी प्रश्नों को मैं आपको प्रैक्टिस सेट के रूप में करा रहा हूँ, आपके लिए बहुत ही लाभदायक है यदि आप अच्छे से देखेंगे तो। अगला देखिए, एक घन के सभी फलक को नीले रंग से रंगा जाता है, मतलब ब्लू पेंट से आपका क्या किया जाता है, उसको पेंट किया जाता है ब्लू कलर से। ठीक, इसके बाद उस घन को समान आकार के छोटे एक सौ पच्चीस घनों में काटा जाता है, तो कितने घन की केवल एक ही फलक रंगे हुए होंगे? यदि आपने मेरा प्रैक्टिस सेट टू देखा होगा, प्रैक्टिस सेट टू या फिर थ्री में, प्रैक्टिस सेट टू में ही शायद मैं इस प्रकार का प्रश्न आपको घन वाला कराया हूँ। यदि आपने देखा होगा तो आपको इसका ट्रिक भी पता होगा और आप इसको आसानी से हल कर लोगे, मेरे बताने से पहले आप कर लिए होगे। तो देखिए क्या होगा, जब भी आपके पास घन को रंगने के लिए बोले, ठीक ना, और उसको कई छोटे भागों में काटने के लिए बोले, तो आपको क्या करना है, आपको जो भी कर रहे हैं, मतलब जितने छोटे भागों में करना है बोलते, जैसे इसमें किसमें बोला है 125 छोटे भागों में, और कितने फलक रंगे हुए हैं बोला है, तो जितने भागों में करना है बोल दें उसको एन क्यूब का मान रखना है। एन क्यूब का मान मतलब एन की घात तीन का मान उसको मान लेना है आपको। जैसे 125 भागों में इसमें काटने के लिए बोला है तो 125 को हम एन क्यूब का मान मान लेते हैं, मतलब 125 किसका क्यूब है, तो यह है पाँच का क्यूब, किसका क्यूब है, पाँच का क्यूब है, तो एन का मान कितना हो जाएगा आपका, पाँच निकल कर आ जाएगा। ठीक, मतलब घनमूल हम निकाल लेंगे जो भी संख्या दिया हो उसका, ठीक, घनमूल निकाल लेंगे तो एन का मान कितना निकलेगा अपने पास, पाँच। इस प्रकार से हमको एन का मान निकाल लेना है। एन का मान निकालने के बाद यदि आपके पास एक फलक एक फलक रंगे ही रंगे हुए होंगे, ठीक ना, मतलब एक फलक रंगा हुआ बोले तो आपको सूत्र लगाना है एन माइनस टू का होल स्क्वायर गुणा में आपको छः, एन माइनस टू का होल स्क्वायर गुणा छः। एन का मान अभी हमने कितना निकाला, पाँच निकाला है। यदि दो फलक रंगा हुआ बोलता तो क्या करते, एन गुणा दो की घात आपका क्या हो जाता, एन दो फलक रंगा हुआ बोलता तो, एक मिनट उल्टा कर दे रहा हूँ, यदि एक फलक रंगा हुआ बोलता तो यहाँ एन माइनस टू गुणा बारह करते, क्या करते, एन माइनस टू गुणा बारह, इस प्रकार से करते। लेकिन दो फलक रंगा हुआ पूछा है तो हम क्या करेंगे, एन माइनस टू का होल स्क्वायर गुणा छः। अब एन माइनस टू का होल स्क्वायर मतलब पाँच माइनस दो का आपका क्या हो जाएगा, स्क्वायर गुणा में छः। अब पाँच माइनस दो का स्क्वायर होता है तीन, पाँच माइनस दो घटाएंगे तीन होगा, तीन का स्क्वायर गुणा तीन, तो तीन का स्क्वायर होता है नौ और नौ गुणा छः हो जाएगा, नौ छः कितना होता है आपका चौवन, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, चौवन आपका आ जाएगा सही आंसर। आपको केवल सूत्र को याद रखना है, एन माइनस दो की घात दो, एन माइनस टू का होल स्क्वायर गुणा छः, इस सूत्र को याद रखिए, आप आसानी से आंसर ले लाओगे, कोई भी संख्या आपके पास दिया होगा। तो इसको मैंने प्रैक्टिस सेट में आपका कराया हुआ है दो में, तो इसका ऑप्शन नंबर D सही आंसर हो जाएगा चौदह। आपको सूत्र क्या रख, याद रखना है, एन माइनस दो का होल स्क्वायर गुणा छः, यदि एक फलक रंगा हुआ पूछे तो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
यहाँ देखिए अगला प्रश्न है अपने पास कि एक के विपरीत फलक में कौन सा अंक होगा, ठीक ना। एक के जो विपरीत फलक है उसमें कौन सा अंक होगा, एक घन वाला प्रश्न है। तो इसमें भी देखिए कैसे करते हैं हम, जिसके विपरीत पूछे उस अंक को देख लेना है पहले किसमें किसमें दिया है। तो ये एक आपका इसमें भी दिया है, इसमें भी दिया है, ठीक। अब अपने को क्या करना है, एक तीन घन में से दो घन ऐसे घन लेना है जिसमें एक में एक दिया हो दूसरे में एक न दिया हो। तो मान लीजिए इसको यदि हम लेंगे, किसको लेंगे, एक मिनट समझिए, यदि इस घन को लेंगे तो इस घन को लेना पड़ेगा क्योंकि इसमें दिया हुआ है, तो इस इन दोनों को लेंगे तो दोनों में हो जाएगा एक। तो ऐसे दो घन को लेना है जिसमें एक न दिया हो, एक में एक दिया हो दूसरे में न दिया हो, तो इन दोनों को हम लेते हैं। इन दोनों को लेने के बाद हमको देखना है कि कॉमन कौन सा अंक है, मतलब दोनों में कौन सा अंक ऐसा है जो दोनों में दिया है। तो देखिए दोनों में आपके इसमें क्या दिया है, दो दोनों में दिया हुआ है, ठीक। तो जो अंक दो दोनों में दिया हुआ है उसको ऐसे ऊपर नीचे लिख लेना है। उसके बाद इसको क्लॉकवाइज घुमाना है, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में इस प्रकार से, ठीक। और इसको भी इस प्रकार से घुमाएंगे घड़ी की दिशा में। तो दो के बाद इसमें क्या है, छः, तो छः को लिख लेते हैं। उसके बाद क्या है, चार, तो दो छः चार इस प्रकार से लिख लेंगे। इसको भी यदि हम घुमाते हैं इस प्रकार घड़ी की दिशा में तो दो के बाद क्या है, एक है, उसके एक के बाद क्या है, तीन, तो इस प्रकार से हमने घड़ी की दिशा में घुमा लिया। अब अपने पास विपरीत फलक पूछे तो देखिए एक का विपरीत पूछा है तो एक का विपरीत अपना छः हो जाएगा, तीन का विपरीत पूछता तो तीन का विपरीत चार हो जाएगा, ठीक। एक का विपरीत छः निकल कर आया, तीन का विपरीत चार, अपने पास एक का विपरीत यहाँ पूछा हुआ है तो एक का विपरीत कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है छः, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। यदि इन दोनों में नहीं निकलता, इन दोनों में तो क्या करते, इन दोनों को लेते, इन दोनों को लेते यदि उन दोनों में नहीं निकलता तो, ठीक। तो चलिए आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा, नहीं आया फिर से बैक कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। हमने इन दोनों को लिया था, यदि इन दोनों में नहीं निकलता तो इन दोनों को लेते, ठीक, फिर अपने पास निकल जाता। जिसका विपरीत पूछा है उसको देखना है, एक, एक घन में वो दिया हो दूसरे घन में वो न दिया हो, ऐसे दो घन को लेके हम ज्ञात कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है अपने पास, ये क्या आ गया, ये देखिए इस प्रकार से यहाँ अपने पास क्या बोला है, अपने पास बोला है चित्र में एक्स में, चित्र एक्स में दिए गए कागज के सीट को मोड़ने पर बनने वाले बॉक्स को दिए गए विकल्प में चुनिए। मतलब ये आपका ये बॉक्स दिया हुआ है, ठीक है, इस प्रकार से। और इस एक मान लीजिए कोई कागज है, इसको मोड़ने पर किस किस प्रकार की आकृति बनाए जा सकते हैं ये आपके पास पूछा गया है। और यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ देखिए आपके पास एक दो तीन चार करके ऑप्शन एक दो तीन चार करके दिए हुए हैं, ठीक। तो इसमें इसको मोड़कर कौन कौन सी आकृति बनाए जा सकते हैं, तो इसका कोई भी ट्रिक नहीं है, इसको आपको केवल इमेजिन करना है कि किस प्रकार से बनाए जा सकते हैं, आपको समझना है। यदि समझ नहीं आता तो आप इस प्रकार से कागज़ को काट कर आपको मोड़ के देखना है किस किस प्रकार बनाए जा सकते हैं, या फिर इमेजिन करना है, आपको खुद पता चल जाएगा। देखिए ध्यान से यदि देखेंगे तो इस प्रकार का यदि अपने पास कागज़ हो तो इसको मोड़ कर यदि हम बनाएंगे तो अपने पास कौन कौन सा आकृति बन सकता है। चूँकि इसमें पूरा नहीं दिख पा रहा है, ठीक ना, तो मैं आपको काट के ही दिखा रहा हूँ। ए आकृति आपका नहीं बन सकता उसमें, ए आकृति बन सकता है क्योंकि दोनों जब एक में लेंगे तो इस प्रकार से सट जाएगा। ए आकृति भी बन सकता है, क्यों बन सकता है? क्योंकि नीचे फलक में यदि दोनों रंगा हुआ चला जाए तो वो नहीं दिखेगा, ठीक। ये तो सामने वाले तीन फलक ही दिख रहे हैं, विपरीत फलक नहीं दिख रहे हैं। इस प्रकार से भी आपका बनने की संभावना नहीं है। तो इसमें दो बन सकता है, तीन बन सकता है। तो ऑप्शन में यहाँ दिए हुए हैं, देखिए ऑप्शन में एक और दो केवल, दो और चार केवल, दो और तीन केवल, एक और चार केवल। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है। व्यापम के द्वारा भी यही सही आंसर दिया गया था, ऑप्शन नंबर सी। इसको आपको इमेजिन करना है, आप इसको अपने हिसाब से आपका मन करे तो आप बना लीजिएगा, यदि आपको इमेजिन हो जाए तो, ना हो तो आप छोड़ दीजिए, छोड़िएगा मत क्योंकि माइनस मार्किंग नहीं रहता है, अंदाजी मार दीजिएगा इसमें, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला देखिए इसमें प्रश्न दिया हुआ है, इसमें आपका बताया गया है लुप्त अक्षर को ज्ञात कीजिए, ये मिसिंग नंबर का सवाल है, ठीक। लुप्त पद ज्ञात कीजिए। अब लुप्त पद कैसे ज्ञात करना है मैं आपको दो तीन पैटर्न बता चुका हूँ चार प्रैक्टिस सेट में, कैसे लुप्त पद को हम ज्ञात करते हैं, कैसे देख के समझते हैं कि आखिर क्या पैटर्न इसमें फॉलो हो सकता है, ठीक। आप उन सभी को देखते जाइएगा तो आपका दिमाग धीरे धीरे खुलता जाएगा और आपको पता चलते जाएगा कि आखिरकार पैटर्न पूछता किस किस प्रकार से है और हम किस किस प्रकार से हल कर सकते हैं। पैटर्न आप समझोगे तो आप हल कर लोगे, क्वेश्चन रटोगे आप कभी हल नहीं करोगे, ठीक। तो पैटर्न को आप समझिए, क्वेश्चन को मत रटिए। इसलिए मैं बोलता हूँ पैटर्न नया आया, आप चुपचाप नोट कॉपी में उतारिए, लास्ट परीक्षा से एक दिन पहले देख कर जाइएगा, आसानी से आप अच्छे अटेम्प्ट करके आओगे रीजनिंग को, ठीक। देखिए सबसे पहले सी जेड क्यू मतलब ए बी सी डी में दिया हुआ है, तो इसको सबसे पहले आपको नंबर में चेंज करना है, नंबर में चेंज करना है, ठीक। तो यदि हम इसको नंबर में चेंज करें तो सी का नंबर आपका होता है तीन, कितना होता है तीन, तो यहाँ लिख लेते हैं सी का नंबर तीन। यदि आपको नंबर याद करना हो तो कोडिंग डिकोडिंग नाम से रीजनिंग प्लेलिस्ट, reasoning वीडियो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसको क्लिक कीजिएगा, जाके कोडिंग डिकोडिंग के दो भाग बने हुए हैं उसको जाकर देखिए, ट्रिक से आपको याद हो जाएगा। जी का मतलब होता है सात, तो सात होता है। उसके बाद आपका डी का मतलब होता है चार और वाई का मतलब मिनट मैं इसको अलग से आपको लिख देता हूँ, ठीक। इसमें देखिए किसके सबसे पहले आपको नंबर में कन्वर्ट करना है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। अब देखिए यहाँ C G D Y, C का नंबर तीन, जी का नंबर सात, डी का नंबर चार, वाई का नंबर पच्चीस, इस प्रकार से दिया हुआ है, ठीक। बीच में फिर दिया हुआ है जेड, जेड का नंबर पच्चीस आपका होता है, एफ का नंबर छः होता है, जी का नंबर सेवन, यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है। इस प्रकार से हम मैं नंबर में चेंज कर रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं। सोलह साल के प्रिंस की सत्रह साल के प्रिंस से शादी हो गई, एल का नंबर बारह होता है, सी का नंबर तीन होता है, एस का नंबर उन्नीस होता है। इसमें कौन सा कॉम्बिनेशन दिख रहा है, तो इसमें यदि हम ध्यान से देखें तो यहाँ यहाँ देखिए आपको कॉम्बिनेशन कैसे समझना है। नीचे में देखिए आपका अंक बढ़ गया, इसमें इन तीनों में छोटा अंक है, उसके बाद अंक बढ़ गया, तो अंक लगा आपका ज़्यादा बढ़ा है तो गुणा हो रहा होगा इसमें, ऐसा आपको इमेजिन करना है कि गुणा हो रहा होगा। आप गुणा किस प्रकार से हो सकता है इसमें वो समझिए, तो किस प्रकार से हो सकता है। देखिए सात गुणा चार यदि हम कर दें तो सात चक्को कितना होगा अट्ठाईस, और अट्ठाईस में तीन घटा देते हैं तो पच्चीस निकलता है। कैसे ये, ये आपका पैटर्न कैसे फॉलो हो रहा है ध्यान से समझिए। देखिए सात गुणा चार यदि हम कर दें तो और माइनस तीन तो कितना होता है, सात गुणा चार आपका हो जाएगा अट्ठाईस, और अट्ठाईस में माइनस तीन कर देंगे तो अपने पास पच्चीस निकल कर आएगा। तो इस प्रकार से पच्चीस निकल कर आ रहा है यहाँ। अब हम ऊपर भी फॉलो करके देखते हैं क्या ये पैटर्न आपका लागू हो रहा है ऊपर भी।
मतलब इसमें भी इसमें भी हम देखते हैं, ठीक, इसमें नीचे में उन्नीस दिया है, इस पैटर्न को हम यहाँ लागू करते हैं। जैसे देखिए हमने इन दोनों को गुणा किया तो यहाँ इन दोनों को गुणा करते हैं, बारह गुणा तीन करते हैं, बारह गुणा तीन करते हैं तो बारह तिया आपका छत्तीस आता है, और छत्तीस में इस सत्रह को घटाते हैं तो क्या उन्नीस आता है, सोलह में सात गया आपका नौ हो गया, दो में एक गया एक उन्नीस आ गया। मतलब यही पैटर्न यहाँ फॉलो हो रहा है। तो बस यही पैटर्न फॉलो करके हम क्या करेंगे, सात गुणा छः का सात गुणा छः कर देंगे, जो आएगा उसमें पच्चीस घटा देंगे तो अपने पास यहाँ क्वेश्चन मार्क वाला आंसर आ जाएगा। तो इसमें आपको इस प्रकार से इमेजिन करना है कि हाँ ये भी पैटर्न बनता है। इस पैटर्न को आप नोट में उतार लीजिए, फेयर कॉपी में या स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिएगा, आपको अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, परीक्षा से एक दिन पहले आपके पास मिसिंग नंबर के प्रश्न बन जाएंगे। देखिए इसमें कैसे करना है, अपने पास बीच का नंबर कितना है छब्बीस है, उसके बाद आपका कितना है फिक्स सिक्स है, ग्रुप ऑफ सेवन कंट्री, यहाँ अपने को इसको निकालना है। तो इसमें इसी पैटर्न को हम फॉलो करते हैं, एक मिनट, यहाँ छः है यहाँ, ठीक, यहाँ है, इसी पैटर्न को फॉलो करते हैं तो सात गुणा छः करते हैं, सात छंग आपका बयालीस हो जाता है, और इसी बयालीस में अपने को छब्बीस को माइनस करना है, ठीक। जब बयालीस में हम छब्बीस माइनस करते हैं तो अपने पास बारह में छः जाएगा, छः बचेगा, तीन में दो जाएगा, एक बचेगा, कितना होगा सोलह। और सोलह किसका नंबर होता है पी का, सोलह साल की प्रिंस की सत्रह साल क्वीन से शादी हो गई, तो आपका पी का कितना नंबर होता है सोलह। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, देखिए पी, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा सोलह इसका, ठीक, सोलह किसका नंबर होता है पी का, तो पी आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें भी लुप्त पद अपने को ज्ञात करना है। तो यहाँ सोलह चार चौबीस दिया है, तेरह सात, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह तेरह तैंतीस तीन उनसठ दिया है, ठीक। तो इसमें किस प्रकार से आपका बन सकता है यदि हम बात करें तो सोलह चार बीस, बीस चार चौबीस, यदि इस प्रकार से सोलह चार, देखिए जैसे यहाँ सोलह चार चौबीस दिया हुआ है, ठीक, तो इसको किस प्रकार से पैटर्न बैठ सकता है। यदि हम इसको चार गुणा दो कर दें तो चार दूना आठ होता है और सोलह जोड़ देते हैं तो अपने पास चौबीस निकल कर आता है। यदि नीचे हम यही पैटर्न फॉलो करते हैं तो तैंतीस प्लस तीन गुणा तीन दूना तीन गुणा दो, तीन दूना छः होता है, तैंतीस छः उनचालीस होता है। यहाँ उनसठ दिया है, पैटर्न यहाँ फॉलो नहीं हो रहा है। मैं बताऊं तो ये क्वेश्चन ही आपका गलत है, ठीक है। क्वेश्चन आपका क्या है, क्वेश्चन आपका गलत है। यहाँ अपने पास उनचालीस दिया होता तब एक पैटर्न फॉलो हो जाता है यहाँ कि बीच वाले का दो गुणा करके किनारे वाले से जोड़ देना है। एक क्वेश्चन आपका जो भी व्यापम में आया हुआ था डीएड में वो गलत आंसर, एक गलत क्वेश्चन है आपका, इसमें सही पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा है कोई भी पैटर्न। ये क्वेश्चन भी व्यापम के द्वारा इसमें आपको बोनस अंक दिया जाएगा, ठीक ना, दिया गया होगा। और दो हज़ार इक्कीस में जो एग्जाम दिए थे उनको एक अंक इसका बोनस दिया होगा। तो ये क्वेश्चन आपका गलत है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है अपने पास उत्तर आकृति से उस आकृति को चुनिए जो चार प्रश्नों आकृति में आगे की क्रम को आगे बढ़ाता है। यहाँ देखिए पहले गुणा यहाँ दिया हुआ है, फिर यहाँ दिया हुआ है, फिर यहाँ, फिर यहाँ। अब आगे कौन सा आएगा ए बी सी डी में, इसको आपको ज्ञात करना है। तो इसको कैसे ज्ञात करेंगे ध्यान से समझिए। मैं आपको एक ये बनाकर बताता हूँ, ठीक। इसको आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आपको पता चल जाएगा पैटर्न। अब इसमें समझिए, पहले आपका क्या दिया है, पहले यहाँ दिया है, यहाँ के बाद फिर कहाँ दिया है अपने पास, यहाँ दिया है, मतलब फर्स्ट यहाँ है, सेकेंड फर्स्ट यहाँ, फिर सेकेंड यहाँ, थर्ड अपने पास कहाँ दिया है, यहाँ दिया है, उसके बाद कहाँ दिया है, यहाँ दिया है, अगला कहाँ आएगा ये पूछा है। तो पहले एक का गैप है यहाँ देखिए, उसके बाद एक कोना एक कोना, मतलब एक का भी गैप नहीं है, जीरो का गैप है, ठीक। उसके बाद यहाँ एक कोने का गैप है, उसके बाद यहाँ एक और दो, एक और दो, यहाँ दो का गैप है। उसके बाद अब आगे कितने का गैप होगा आपका, तीन का गैप, तो एक हो जाएगा आपका यहाँ एक हो जाए, ध्यान समझिए, एक का गैप है, दो का गैप है, आगे एक का गैप हो जाएगा, दो का गैप हो जाएगा, उसके बाद ये तीन यहाँ हो जाएगा, मतलब अगला एक्स आपका यहाँ पास आएगा। ध्यान से समझिए, यदि आपको समझ, मैं जान रहा हूँ आपको नहीं आया होगा अच्छे से देखना, क्योंकि मैं केवल अपने समझ रहा था, सही तरीके से बताऊँ तो। यहाँ देखिए, यहाँ के बाद आपको यहाँ दिया हुआ है एक का गैप, उसके बाद एक कोना को छोड़ दिया गया है, फिर यहाँ दिया हुआ है, फिर यहाँ के बाद इसको छोड़ दिया गया है, इसको छोड़ दिया गया है, यहाँ दिया हुआ है, ठीक। अब यहाँ के बाद इसको छोड़ दिया जाएगा, इसको छोड़ दिया जाएगा, इसको छोड़ दिया जाएगा, दो छोड़ा गया है, अब तीन छोड़ा जाएगा, मतलब यहाँ देगा। अगला एक्स अपने कहाँ देगा, यहाँ देगा। यहाँ किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में नहीं होगा, ए भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, डी में इस कोने में दिया हुआ है। ध्यान से समझिए, आपको पैटर्न, आपको केवल इसमें एक चीज़ देखना है कि ये जो क्रॉस का चिन्ह है किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। पहले एक का गैप है, फिर दो का गैप है, फिर तीन का गैप है, अगले में चार का गैप होगा, और इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर डी इसमें सही आंसर होगा। आप खुद से समझिए, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा वो। अगला देखिए, अगला फिर से कोडिंग डिकोडिंग के प्रश्न अपने पास आए हुए हैं। इसमें बोल रहा है अच्छा अक्षर श्रेणी को पूर्ण कीजिए। कोडिंग डिकोडिंग भी बोल सकते हैं इसको, नंबर सीरीज भी बोल सकते हैं, ठीक है, नंबर सीरीज भी इसको बोल सकते हैं, दोनों के अंतर्गत ये आ सकता है आपका। तो देखिए अपने पास सी एक्स ओ, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, फिर I R D दिया है। तो सबसे पहले मैं बताऊं, जब भी इस प्रकार का प्रश्न हो आपको नंबरिंग में पहले चेंज कर लेना है इनको। तो नंबर चेंज करते हैं, सी का नंबर तीन होता है, यहाँ तीन लिखते हैं, तीन लिखते हैं। तीन के बाद अपना एक्स का नंबर चौबीस होता है, चौबीस लिखते हैं। फिर ओ का नंबर पंद्रह होता है, पंद्रह लिख देते हैं। उसके बाद आपका यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह दिया है, फिर आपका नंबर आई दिया हुआ है, आई का नौ होता है। उसके बाद आर दिया हुआ है, आर का अठारह होता है, डी दिया हुआ है, डी का चार होता है। अब इसमें कौन सा पैटर्न फॉलो होता है इसको हम समझ लेते हैं। तीन के बाद चौबीस हो रहा है, फिर चौबीस के बाद पंद्रह हो रहा है, मतलब लगातार संख्याएं बढ़ी फिर घटी। इसका मतलब क्या हुआ, संख्या तीन से चौबीस हुआ, चौबीस से पंद्रह हुआ, मतलब बढ़ा फिर से घटा, ठीक ना। तो बढ़ा घटा मतलब यहाँ जोड़ घटाव वाला नियम लागू नहीं हो रहा है, क्योंकि पहले बढ़ रहा है फिर घट रहा है। तो इसमें कुछ न कुछ इन दोनों में कोई संबंध होगा, ध्यान समझिए। चौबीस और तीन इससे यहाँ कितना हो रहा है, सत्ताईस हो रहा है। यहाँ भी यदि यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है, उसके बाद इन दोनों को देखें तो अठारह और नौ कितना हो रहा है, सत्ताईस हो रहा है। ये दोनों मिलके आपके अठारह और नौ को जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो रहा है। तीन और चौबीस को जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो रहा है, मतलब यहाँ भी जो दो संख्या, एक संख्या यहाँ आएगी उसको जोड़ेंगे पंद्रह में तो सत्ताईस होगा। और यहाँ चार के बाद भी जो संख्या आएगी, यहाँ जो प्रश्नवाचक चिन्ह दिया गया है इनको, इसको भी जोड़ेंगे तो सत्ताईस होगा। तो इसको हम कैसे निकालेंगे, आप ध्यान से समझिए, आपको तुरंत पता चल जाएगा।
यहाँ ओ का मतलब कितना होता है पंद्रह, पंद्रह में कितना लाना है सत्ताईस, मतलब सत्ताईस में पंद्रह को घटा देंगे तो सात में पाँच गया दो, दो में एक गया एक, बारह, बारह संख्या यदि हम यहाँ लिख दें तो अपना पंद्रह और बारह सत्ताईस हो जाता है। बारह किसका होता है यल का, तो आपका यल आएगा यहाँ, ठीक। और यहाँ चेक करें तो यहाँ क्या आएगा, यहाँ D दिया हुआ है, D का नंबर चार होता है, सत्ताईस में यदि हम चार को घटा दें तो अपने पास तेईस निकल कर आता है और तेईस नंबर होता है आपका डब्लू का, किसका डब्लू का, तो आपका एल और डब्लू आ जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। तो आपको लगेगा क्या ऐसा भी होता है, जी हाँ ऐसा भी होता है, ऐसा भी पैटर्न बनता है। इस पैटर्न को आप नोट कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण पैटर्न है और बहुत ही खतरनाक टाइप से पैटर्न है, ठीक। यदि आप इसको समझ जाओगे इस पैटर्न को तो आसानी से आप एक नंबर आराम से ले लाओगे रीजनिंग में, ठीक। ये पैटर्न आपका पूछा जा सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। अगला देखिए बीसवां प्रश्न है अपने पास, निम्न अक्षर श्रेणी को कौन पूरा करेगा, इस अक्षर श्रेणी को कौन पूरा करेगा। इसको फिर से हम नंबरिंग में चेंज कर लेते हैं, ठीक। देखिए ए का नंबर एक होता है, फिर दो दिया हुआ है, फिर आपका पच्चीस दिया हुआ है, फिर आपका छब्बीस दिया हुआ है, उसके बाद आपका सात दिया हुआ है ग्रुप ऑफ सेवन कंट्री, फिर आठ दिया, फिर यहाँ मैं यहाँ लिख देता हूँ आपका सात, उसके बाद आठ दिया हुआ है, एच का एट होता है, फिर उन्नीस दिया हुआ है, फिर आपका बीस दिया हुआ है, फिर आपका तेरह दिया हुआ है, फिर आपका चौदह दिया हुआ है। आगे पूछा है इन दोनों में क्या आएगा, तो यहाँ अभी हम ध्यान से समझे तो एक दो दिया हुआ है, यहाँ देखिए एक और दो, फिर पच्चीस छब्बीस, फिर सात आठ, फिर उन्नीस बीस, मतलब लगातार संख्याएं रिपीट हो रही है। ध्यान से देखा जाए अपने पास तो, तो संख्याएं किस प्रकार से रिपीट हो रही है इसको भी हम देख सकते हैं किस प्रकार से हो रही है। यदि हम बात करें, यहाँ देखिए एक के बाद छः को जोड़ेंगे तो सात होगा, दो के बाद छः को जोड़ेंगे तो आठ होगा, पच्चीस के बाद छः माइनस करेंगे तो उन्नीस होगा, छब्बीस के बाद छः माइनस करेंगे तो बीस होगा। ध्यान समझिए दो दो का पैटर्न है क्योंकि संख्याएं बढ़ रही है फिर घट रही है लगातार। यदि ध्यान से समझें तो यहाँ देखिए मैं आधा आधा पैटर्न आपको बताता हूँ, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ देखिए एक दिया हुआ है, फिर दो दिया हुआ है, फिर पच्चीस दिया हुआ है, फिर छब्बीस दिया हुआ है, फिर आपका सात दिया हुआ है, फिर आठ दिया हुआ है। यहाँ देखिए एक प्लस छः दिया हुआ है, ठीक, एक प्लस छः करेंगे सात होगा, दो प्लस छः करेंगे आठ होगा। इसी प्रकार यहाँ पच्चीस में माइनस छः करेंगे तो उन्नीस होगा और छब्बीस में माइनस छः करेंगे तो आपका बीस होगा, यही आपका आगे दिया हुआ है। तो इसी प्रकार से यहाँ अपने पास तेरह और चौदह दिया हुआ है, ठीक ना, तेरह और चौदह दिया हुआ है, तो तेरह चौदह में किस प्रकार से होगा इसको अपने को समझना है। इसमें हम माइनस करेंगे, इसके उन्नीस बीस के आगे तेरह चौदह दिया हुआ है तो इसको हम किस प्रकार से करेंगे, यदि उन्नीस में हम छः घटा दें तो अपने पास तेरह निकल कर आएगा और चौदह में छः घटा दें तो अपने पास चौदह निकल कर आएगा, मतलब तेरह चौदह ही यहाँ आगे भी होगा, तेरह चौदह आगे होगा। तेरह चौदह किसका होता है, तेरह होता है यम का, चौदह होता है यन का, तो यम यन आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर होगा। किस प्रकार से होगा, आपका प्लस छः प्लस छः शुरू में दो बार प्लस छः हो रहा है, उसके बाद माइनस छः माइनस छः बीच में फर्स्ट और सेकेंड में प्लस छः, फिर थर्ड और फोर में माइनस छः हो रहा है। इस पैटर्न को आप फॉलो कीजिए, या फिर यदि आप रिवर्स लेटर इसका लेंगे जोड़ योग सत्ताईस होगा, फिर भी आपका इसका आंसर आ जाएगा। यदि आप कोडिंग डिकोडिंग को अच्छे से आप देख लीजिए, रीजनिंग वीडियो प्लेलिस्ट के नाम से बना हुआ है, तो आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा, चूरन लगेगा आपको, ठीक। तो ये देखिए 20 प्रश्न तक हम पहुंच गए, मतलब आज का भी 10 प्रश्न आपका कंप्लीट हो गया, प्रैक्टिस सेट 5 आपका कंप्लीट हुआ, क्योंकि हर प्रैक्टिस सेट में हम 10 प्रश्न देख रहे हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा, क्योंकि कमेंट आपके करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, हम अच्छे से वीडियो बनाने की और कोशिश करते हैं और अपने को अच्छा भी लगता है वीडियो बनाने में, वरना एक मायूसी टाइप का लगता है, ठीक। तो आप शेयर भी कीजिएगा ताकि सभी तक यह जानकारी पहुंच सके। यदि आपको अच्छे नंबर रीजनिंग में लाना है तो वीडियो जरूर देखिएगा और शेयर कीजिएगा, और अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, चैनल अपने हैं सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा, जिससे अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को पहुँच जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।